Hello everyone, I am Assistant Professor Anirudh Saxena from SAGE University Bhopal. एक बार फिर आप सबका स्वागत करूंगा। और जैसा कि हमने हमारे लास्ट लेसन में द स्टेबिलिटी ऑफ नोट्स के ऊपर हमने जोर डाला था कि किस तरीके से आपको सही प्रोनाउंसिएशन के साथ गाना है और अपनी गायकी में निखार लेके आना है, अपने वोकल कॉर्ड्स को बहुत ही स्वीट बनाना है with emotions, with proper feelings, भाव के साथ साथ। तो चलिए आगे समझते हैं हम कि आखिर कैसे इन इस पे फोकस किया जाए। तो चलिए, सबसे पहली बात मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि हम सभी के वॉइस का जो कल्चर है, हम सभी के वोकल कॉर्ड्स का जो कल्चर है वो अलग-अलग होती है। सबकी आवाज़ डिफरेंट डिफरेंट होती है। म्यूज़िक इंडस्ट्री में बहुत सारे लेजेंड्स हैं, बहुत सारे लेजेंड्स अपनी आवाज़ दे चुके हैं। मैं उन लेजेंड्स के नाम लेना चाहूँगा, मरहूम मोहम्मद रफ़ी साहब, किशोर कुमार जी, मुकेश जी, लता मंगेशकर जी, आशा भोसले जी, गीता दत्त जी, हेमंत कुमार जी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ऐसे बड़े-बड़े नाम बहुत सारे हैं। तो जितने भी नाम मैंने आपके सामने लिए, सबका एक Vocal Culture अलग था, सबका गायकी का अंदाज अलग था और बहुत ही खूबसूरती से निभाते थे। हर गीत अपने आप में एक स्टडी है, अपने आप में एक डिटेल स्टडी है कि किस तरीके से उसके भाव को पकड़ते हुए आपको गाना है और भाव के साथ-साथ गीत क्या कह रहा है, गीतकार ने क्या जोर डाला है, अ, उस गीत पे, उसकी लाइंस पे, और उसको किस अंदाज से म्यूज़िक कंपोज़र ने, म्यूज़िक डायरेक्टर ने म्यूज़िक कंपोज किया और एक गायक से गवाया। ये हम बात कर रहे हैं the era of sixties, seventies और उससे भी पहले का। अब धीरे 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 काफ़ी सारे डिजिटलाइजेशन बढ़ गया है। पहले लाइव रिकॉर्डिंग्स होती थी, अब यूजुअली स्टूडियो में ट्रैक पहले से ही बन जाता है और उसके ऊपर वॉइस डब करते हैं कलाकार, एक वोकलिस्ट। तो किस अंदाज से हमको, अगर हमको उसी अंदाज में अपने आप को लेके जाना है तो हमको उन लेजेंड्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है जिनके मैंने अभी नाम लिए। और ओल्ड इज ऑलवेज गोल्ड, पुराना है लेकिन आज भी नया है। पुराने गीतों को हम और खूबसूरती से गा सकते हैं, निभा सकते हैं। अब मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि हमको कुल मिला के कॉपी नहीं करना है, हमको बिल्कुल भी आवाज़ से आवाज़ कॉपी नहीं करना है कि हम सोचें कि मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ डिक्टो कॉपी कर लें, किशोर दा की आवाज़ डिक्टो कॉपी कर लें, लता जी की आवाज़ डिक्टो कॉपी करने की कोशिश करें, आशा जी की आवाज़ डिक्टो कॉपी करने की कोशिश करें, बिल्कुल भी नहीं। आपके पास आपकी अपनी आवाज़ है, आपको अपनी आवाज़ में प्रेजेंटेशन देना है, प्रेजेंटेशन सेट करना है। अंदाज आपका और इमोशंस और भाव, फीलिंग्स वही जो वो गीत कह रहा है। ओके, तो इस चीज़ को समझते हुए चलना है। अब वॉइस कल्चर की हम बात कर रहे हैं, वोकल कॉर्ड्स की। तो वोकल कॉर्ड्स में हम ये बात जा, जानते हैं कि सबकी अपनी अपनी आवाज़ अलग अलग आवाज़ है। किसी की बहुत शार्प है, तीखी आवाज़ है, किसी की थोड़ी सी कर्कश टाइप की आवाज़ है, किसकी किसी की आवाज़ बहुत ही बेसी है, बहुत वेटेज है, बहुत भारी आवाज़ है, और किसी किसी की आवाज़ बहुत ही नॉर्मल है। ठीक है, तो यूजुअली हम बात करेंगे थ्रो की, कि सबसे पहले हमको हमारे थ्रो समझना बहुत ज़रूरी है। आवाज़ का थ्रो होना चाहिए। अगर आपको अपनी आवाज़ लोगों तक पहुंचाना है एक मंच पे खड़े होके, तो आपको अपनी आवाज़ का थ्रो मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। वो कैसे होगा? वो होगा रियाज से। The parent note, the root note सा। कैसे, चलिए जानते हैं। अगर मेरी आवाज़ में मुझे बेस फाइंड करना है, मुझे बेस अपनी आवाज़ में बढ़ाना है, तो उसके लिए ऐसा कौन सा रियाज है, ऐसी कौन सी टेक्निक है जो हमको फॉलो करनी चाहिए। उसके लिए मेनली खरज का रियाज बहुत ज़रूरी है। खरज मीन्स मंद्र सप्तक की प्रैक्टिस। मंद्र सप्तक में जैसे समझते हैं, काली एक स्वर सा नी सा। ओके, अब आप समझ में आया मैंने क्या किया। मैं सा पे गया, सा से नीचे नी पे आया और उसके बाद मैंने कीज से आपको आइडेंटिफाई किया नोट्स को। जहां तक आपका स्वर लग रहा है पूरे कॉन्फिडेंस के साथ उस स्वर को लगाना है।
और जो स्वर नहीं लग पा रहा है, आपको अपने गले में प्रेशर फील हो रहा है, आपको स्ट्रेस फील हो रहा है, आपका गला थक रहा है, तो उस स्वर पे बिल्कुल भी फोकस नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं लगाना है वो नोट। नहीं लगाने से तात्पर्य ये नहीं है कि कभी नहीं लगाना, वहाँ आप पहुंचोगे, लेकिन उसके पहले जो आपने स्वर लगाया है उस पे फोकस आपका बहुत ज़रूरी है। मीन्स अगर मैं बात करता हूँ सा की, सा सा पे फोकस बहुत ज़रूरी है। सा से नी धा नी सा, अगर धा पे बहुत ज़्यादा प्रेशर लग रहा है तो नहीं जाना है, नी तक लगा लो आप। कुछ दिनों में नी से आप ऑटोमेटिकली धा पे आ जाओगे। कुल मिला के स्वरों के साथ प्रॉपर इंसाफ करना है, ये पेशेंस का मैटर है and patience is very must, very important in music. Thank you so much.